हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू स्टड़ी विद देव स्टड़ी विद देव युटूब चैनल पर मैं देवंदर आपका स्वागत करता हूँ दोस्तों आपने अभी तक स्टड़ी विद देव युटूब चैनल को सस्क्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब कर लीजे और साथ में बेल आइकन बटन जरूर ओन कर लीजे ताकि जब भी नर्सिंग, फारमेसी और पेरामेडिकल से जुड़ी हुई कोई भी नए अपडेट आती है तो सबसे पहले आपको नोटिपिकेशन मिल जाएगा दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे और एचस बीएसी नर्सिंग एंटर्स एक्जाम 2021 से जुड़ी हुई सारी जानकारी में आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ फोरम कब आएंगे, क्या योगेता रहेगी आपकी, किस परकार से आपका एडमिसन होगा फोरम पीस क्या रहेगी, सबके बारे में आपको बताने वाला हूँ तो आज के इस वीडियो में बात करेंगे, फोरम आपके कब आएंगे योगेता क्या होगी फोरम पीस क्या रहेगी और टोटल गॉर्मेंट सीट्स कितनी है सेले बस आपका क्या रहने वाला है नेगिटिव मार्किंग होती है या नहीं होती है मीडियम कौन सा रहने वाला है और कटोप क्या रहेगी exam level केसा रहता है exam center कहां आएगा कौन कौन से documents की आपको जरुत पढ़ने वाली है इन सबी 10 सवालों के मैं जवाब आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ तो वीडियो end तक सबी students जरूर देखना और आप सबी को अच्छा लगे लाइक जरूर करना इससे पहले मैं आपको बता दू आप सबी के लिए इस चैनल पर डेली का डेली टास्क यानि की डेली का study plan प्रवाइड करवाया जाता है पब्लिस किया जाता है उस प्लान को देखकर आपको डेली पढ़ना होता है अगर आप उस प्लान से डेली पढ़ते हो तो आपको 100% 101% आपको selection मिलेगा SMS college भी मिलने की पूरी पूरी संभावना आपकी बन जाती है और इसके अलावा 3 बज़े आपकी physics की क्लास होती है 5 बज़े chemistry की और 7 बज़े आपकी biology क्लास होती अगर आप उन क्लासों को नहीं लेते हो तो आज ही चैनल को subscribe कर दीजे और आज सही डेना start कर दीजे क्योंकि अभी भी जड़ा time नहीं हुआ है अभी भी आप अगर चाते हो selection लेना तो अभी भी आप पढ़ना start करोगे तो आप selection sure ले सकते हो 100% की आपका selection हो जाएगा तो चलिए दोस्तों first questions की और हम बात करेंगे फोरम कब आएंगे उससे पहले कुछ important बात BSE nursing आप सभी को पता है एक 4 साल का course जोता है इसमें आपकी interest भी include होती है कितने साल का 4 साल का course जोता है और degree course जो है इस BSE nursing करने के बाद आप जिस तरह से nursing staff आप नर्स का एक्जाम तो देपाऊगे इसके साथ साथ आप IS IPS और RS इस सब का भी एक्जाम दे सकते हो यानि कि जो union public service commission होता है सभी के भी एक्जाम आप दे सकते हो मतलब आप graduate हो जाते हो लेकिन GNM करने के बाद आपको graduation सब्सक्राइब करने की डिगरी नहीं मिलती है वह एक diploma course जोता है RHS में boys और girls दोनों apply कर सकते हैं जैसा कि आप सभी को पता है कि MSVS nursing में only girls ये apply कर सकती boys apply नहीं कर सकते हैं लेकिन इसा RHS में नहीं है RHS में boys और girls दोनों apply कर सकते हैं ठीक है हेलो बच्चों अगर आपको English बोलने में च्किचार्ट होती है अपने English इंट्रिव के तैयारी करने हैं और पर्राटेदार अंग्रेजी बोलना चाहते हो तो आप सबके लिए एक good news doubtnet apply आप सबके लिए English speaking course जहां English के top teachers आपको एकदम basic से English बोलना सिखाएंगे वो भी Hindi बासा में यानि अब आप हमें से हर बचा अंग्रेजी बोल सकता है और साथ ही इस course के अंत में आप सबको साथी विकिट भी दिया जाएगा तो अभी जाएए और doubtnet app पर यह course खरीदिए और अपने अंग्रेजी बोलने के सपने को पूरा कीजे पूरे बारत में सबसे बढ़ी आदाम और इतना top quality का course सिरफ doubtnet पर मिलेगा course का लिंक description में जिसमें all India candidates forum बर सकते all India candidates forum बर सकते हैं और परवेश भी लेते हैं आप सभी को पता होगा कि जैसे कि कुछ centric university होती है जैसे कि भी हो गया और आपकी कौन से अधर अधर university है हर स्टेट में इससा नहीं होता कि वहां all India candidates apply कर सकते हैं जैसे कि UP में all India candidates apply नहीं कर सकते हैं MP में नहीं कर सकते हैं लेकिन राजस्तान की RHS university ऐसी है अकेले एक मात्र जिसमें all India के strengths फोरम apply करते हैं और उन सभी के लिए 15% seeds reserve होती है all India candidates के लिए 15% seeds राजस्तान में reserve रहती हैं ठीक है दोस्तों यह बात आपको ध्यान रखनी है आगे चलते हैं अगर आप other study candidate हो तो जरूर आरचस के लिए तयारी करना start कर दीजिए आप सभी को मौका मिलने वाला है अगला आपको पस्ट questions आपका आता है कि फोरम कब आएंगे तो दोस्तों जैसा कि आप सभी का सबसे बड़ा और सबसे चुनीदा questions यही बन रहा है कि RHS application forum कब आएंगे क्योंकि RHS उस CHO वाले जो training period है उस training वाले को complete करवाना चाहता है उसकी जो भी document process है उन सबको process को complete करवाके उन सभी की training March से पहले करवानी होगी नहीं तो अगर RHS इसा नहीं करता है तो RHS को fine बरना होगा government के लिए राजस्तान government के लिए fine बरना होगा लेकिन RHS नहीं चाता कि वो fine बरे इस देओ वो पहले CHO पर ध्यान दे रहा है ठीक है फोरम कब आएंगे आप सभी को जैसा की पता है कि आपके फोरम last year 16 October को आ गए थे लेकिन इस साल अभी तक आपके फोरम नहीं आए आपको हम बता दे कि आपके जो application फोरम है वो अगले चार से पांच दिन में आ जाएंगे यानि कि आप मानकर चलो 15 नौबर तक आपके फोरम आ जाएंगे कितने तारिक तक 15 नौबर तक आपके फोरम आ जाएंगे और ये इसका जो कारण है कि इतने लेट क्यों हो है तो डिपार्टमेंट पूरी तरह से उन CHO के इंडेट्स को जो community health officers हैं उन सभी को settle करने में लगा हुआ यानि कि जो उनकी college है उनके लिए hostel किस परकार प्रवाइड करवाना है उनको hostel देना है या उनको पैसे देने हैं रहने के लिए किस परकार सुने training period में किस परकार उनको सं की हुई है 11 तरिक तक उनका काम complete हो जाएगा तो इस वजह से आपके फोर्म आप जल्द आने वाले हैं अब इसमें क्या है जिसकी training आरचेस को मार्च 2022 तक पूरी करवाना यानि 31 मार्च 2022 तक उनकी training करवाकर उनका exam complete करवाना है इसलिए पहले उसमें तोड़ा बीजिता ले आगे हम बात करते हैं योग्यता क्या रहेगी तो आरचेस बेसे नर्सिंग के लिए योग्यता आपकी जो रहने वाली है सबसे पहले अपन एज की बात करते हैं तो एज 31 दिसंबर 2021 तक आपकी अगर male candidate हो तो आपकी एज 17 एर से 25 एनके 17 एर से 25 एर के बीच मोनी चीए और अगर आप female candidate हो तो आपकी age 25 की जगर 28 एर होगी तब भी आप इसके लिए eligible होगे ठीक है बात करते education qualification तो education qualification आपकी रहेगी 10 प्लस 2 medical group physics chemistry biology और इसके साथ English subject आपके पास compulsory होना जरूरी है ठीक है 12th पास और medical group में physics chemistry biology इनके साथ English subject आपका compulsory होना जरूरी है next question आपका जो रहता है फोरम की पीस क्या रहेगी तो फोरम की जो पीस रहने वाली है फोरम की पीस आपकी रहेगी application फोरम पीस आपकी रहेगी 1500 रुपे और SCST के लिए जो आपकी application फोरम पीस रहेगी SCST और PWD candidate की पीच केटिगरी के जो भी candidate होते हैं उन सभी के लिए 750 रुपे है बाकी जर्नल, OBC, MBC, EW सभी केटिगरी के candidates के लिए 1500 रुपे फोरम पीस रहेगी other state की candidates के लिए भी फोरम पीस यही रहने वाली है लेकिन जो राजस्तान की candidate है SC, ST और PH candidate है उन सभी के लिए 750 रुपे फोरम पीस रहने वाली है ठीक है आपका third question complete हो गया अगला question आपका बनता है कि total कितनी seat है total government seat कितनी है तो आप सभी को मैं बता दू कि राजस्तान में total जो nursing college प्राइवेट और government मिलाके 162 यानि कि 162 प्लस प्राइवेट और गौर्वेट नर्सिंग कोलेज है total गौर्मेंट कोलेज total nursing college 162 प्लस है इने में से जो आपकी total government seat रहने वाली है वह total government seat है आपके 728 कितने seat है 728 बाइकी जो total fully government nursing college है fully government college है वह एक मात्र fully government college है जो है आपका sms जो जयपूर में इस्टावली से है इसके लावा बाकी जो semi government college है 9 government colleges है जो semi government college है जिनमें आपको कुछ न कुछ payment pay करना होता है वह depend करता है आपकी category को पर अगर आप OBC Journal OBC Journal EWS और MBC category के male candidate हो तो आपको एककाउंट हजार रुपए पस्ट एयर पीस रहेगी उन नो college हो में बाकी SC, HT के male या female candidate हो तो आपको 21,000 रुपए पस्ट एयर की तो आपकी ये total government seats के बारे में बात होगे, बात करते है syllabus, syllabus आपका क्या रहेगा तो syllabus के बारे में आपको बता दू, syllabus में आपकी PC भी आने वाली है, physics chemistry biology, physics chemistry biology में आपका only for only 12th RVAC का syllabus आएगा, 12th RVAC का syllabus आएगा, biology के 34 questions आएगे, जिसमें 17 बोटने और 17 जूलोजी के आने वाले हैं, इसके अलावा जो आपकी physics से, physics से 33 questions आने वाले हैं, जो हम regular classes ले रहे हैं, physics chemistry bio की, तो आप वो classes जरूर अटेंड करिएगा, chemistry के 33 questions आते हैं, जो आपके लिए बहुत ही important और बहुत ही मुत्पून questions रहते ह हैं, तो सभी के लिए class हमने start कर रहे हैं, तो आप सभी एक बार हमारे चैनल पर जाकर अच्छी तरह के से widget करेगा सारी class है, आपको समझ में आ जाएगी, ठीक है, total 100 questions का आपका paper होता है, इस paper में से आपको minimum कितने marks लाने होते हैं, वो depend करता है, आपका paper का level केसा आता है, ठी paper में कोई negative marking नहीं होती, no negative marking in RHS nursing entrance exam, एनि कि आपके RHS nursing entrance exam में आपकी कोई भी negative marking नहीं होती, paper का जो medium रहता है, paper English और Hindi दोनों medium में होता है, ठीक है दोस्तों, ये भी आपको दियान रखना है कि जो आपका paper होगा, वो Hindi और English दोनों medium में होने वाला है, अगला क्यों क्या रहे तो दोस्तों, अगर आप सभी ये चीज़ जानना चाहते हो, तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेजिएगा, क्योंकि आपको हर update यहां मिलेगी, और हर जानकारी आपको बिल्कूर official जानकारी आपको proof के साथ मिलती रहती, हम बात करते है कटोप की, तो कटोप क्या रहेगी, तो इसका paper से पहले कोई भी अंदाजा नहीं लगाया जा सकता, क्योंकि यह paper के level पर निर्बड करती है, और students की उपस्तिती पर निर्बड करती है, कि कितने students उपस्तित हो रहे, कितने नहीं हो रहे, कितने फोरम बरे गए ते, उसके आदार पर ही depend करती है, इसको सकता, फिर भी आप मान कर चलिए general category का coding, अगर आप general category से belong करते हो, या इस general category का coding, आप अपनी cut-up देख सकते हो, एक, दो, तीन, तीन, मार्क्स कम करके, category wise आपको इस्ता तो अंदाजा होगा, इसा है, फिर आपको बता, फिर भी आपको बता दूं, कि general की cut-up लगबग 69 प्ल प्लस ही रहेगी, इसे कम number वाले का selection मुस्किल लग रहा है, बहुत ही मुस्किल लग रहा है, फिर भी अगर उनकी किसमत अच्छी हो, तो, अगर paper थोड़ा सा moderate level का आ जाता है, तो cut-up down होके 64 या 65 के आस पास भी आ सकती है, तो थोड़ा सा paper के बाद ही आपको confirm बता लेकिन यह एक expected हैनि कि लगबग इसको मान सकते हैं, पन ठीक है, आपको इतनी तियारी करके चलना होगा, अगला question आपका होता है, कि exam का level केसा रहता है, exam का level आता है, हर साल exam का level आपका easy to moderate level आता है, केसा आता है, easy to moderate level ही आता है, मतलब easy, या तो बहुत easy आ जाएगा, या ब आपका paper का level रहता है, ठीक है, आपके आगे बात करते हैं, exam center कहां आएगा, exam center की बारे में, बता दो exam center आपका कहां आएगा, तो every year जेपूर में ही आता है यानि कि हर साल आज से ही नहीं 2013 ही 2014 तक 2013-2019 तक आपका जो entrance exam का center आया है वो जेपूर में ही आया लेकिन अपवाद स्वरूप यानि कि हर चीज में अपवाद होता है तो अपवाद स्वरूप 2020 में आपका जो entrance exam हुआ था वो हर संबाग में हो गया था यानि कि last year 2020 में हर संबाग में entrance exam का center आया था तो हो सकता इस बार भी जेपूर से बार आपके आसपास वाले जीले में आ जाए क्योंकि RHS ने हर जगर center डालने कोशिस की अगर उनका RHS का जो इसलिए साल वाला जो center डालने का जो प्लान था वो अगर सपल रहा होगा तो वो सकता इस बार आर यूचेस हर डिस्टिक में या हर संबाग में आपका आपके आसपास वाले जीले में center डालते तो दोखते हैं वो notification को पर depend करता है कहां कहां RHS center अपने रकना चाहता है कहां कहां नहीं रकना चाहता वाए की वो depend करेगा RHS घ्यक है अगरा बात करते हैं कौन-कौन से documents की आपको जरुरत पड़ने वाली है बरसके लेकिन counseling के time पर आपको documents की जरुत पड़ेगी वो एए है cast certificate OPC और MBC category के लिए EWS category के लिए एक साल से पुराना नहीं होना चाहिए cast certificate द्यान रखना मूल निवास की जरुत पड़ेगी और SCST वालों के लिए cast certificate कोई स्वावी हो चल जाएगे कितना भी पुरानों चल जाता है 10-12 की mark seat इसके लावा TC आपकी होनी जरूरी है migration आपका होना जरूरी है other card photo और आप एफिडेविट जो बनते हैं ये college के द्वारा college का हर college का लग format होता है उस college में उस format के coding आपको एफिडेविट बना नहीं होते हैं ये सारे documents हैं जिनकी आपको जरूरत पढ़ने वाली है किसमें आपके documents या counseling के time पर आपको जरूरत पढ़ती है एक health certificate की भी आपको जरूरत पढ़ती है इनके साथ साथ आपका जो allotment letter आता है allotment letter तो जरूर लाना जरूरी होता है उसी के बाद आपका एड़ेशन हो पाता है तो ये सारी process होती है ये सारे documents होते है ये सारी चीज़े हैं इन सारे education qualification ये cut-off ये जो तरीके मैंने सारी चीज़े आपको बताई ये सारे जो 10 Qs थे उनके बारे मैंने आपको ये बताई आपको इस वीडियो में दे दिया तो दोस्तों आपको क्या ये वीडियो समझ में आया पसंद आया अगर पसंद आया हो तो अभी लाइक करना और अपने सारे friends में जरूर सेर कर देना धन्यवाद